स्वयम पुरोहित विपक्षी दल होने के नाते चर्चा चाहते हैं आप लेकिन क्या आप राजिता जी जो कह रही है वो सूरत बन सकती है क्या क्या 186 पर चर्चा करा ले सभापती का विवेक होगा गंभीर घटना है इसमें किसी को कोई संशे नहीं किसी को दोराए नहीं सभापती आगे बढ़ाएंगे उस चर्चा को जी गरीबा जी बहुत-बहुत धन्यवाद सरपर्थम तो 40 मिन बाद मुझे बोलने का मौका मिला है आपको आपको नमन करता हूं कि आपने जो महत्कून समय बढ़ान नारि सक्टी ऑठा जिस तरह से घटना हुई है अमनिपूर के अंदर में अंतरicar राश्तिय देशों .. highly विदेशों के अंदर महीं से चर्चा हुआ मगे हुगे में अंगर हम्हारे डेश के अंदर में אम परधह अमधार्द मंतरी ऐसे हैं आप सोचिए 75 दिन तक उनके उपर जो कुकर हुआ उन महिलाओं पर उन लोगों को संग्रक्षर दिया गया वहां के लोग है ये स्टेट इस्पॉंसर चीज थी और रही बात 176 और 267 के उपर इमेट करने की तो आप दुखिए इतना इंपॉर्टेन मुद्दा है और भारती जन्ता पार्टी लीपा पोती करके इसको बंद कर देना चाथी है हम तो चाते हैं नैसों करन वहाँ परधान मंत्री जी पहल करें और सबसे पहले संसत के अंदर में बोले कि ये काम हुआ है मलीपूर के अंदर में पुरा देश समसार हुआ इससे और हम इसकी जिम्मेदारी लेते हैं, आप जिम्मेदारी से मत मागए, पुरा देश आपके साथ खड़ा है, हम भी आपके साथ खड़े हैं, आप जिम्मेदारी से मत मागए, जो कठोर से कठोर निने आपको लेना है, हम आपके साथ खड़े है देखे 267 के अंदर में जब डिबेट होती है आपने बहुत अच्छे तरीके से बयान किया 267 का मतलब हुग है कि आप बाकी कोई सब मुद्दे छोड़ दीजे आप राजस्तान पे भी बात करेंगे बंगाल पे भी करेंगे सब पे करेंगे बगर जो उन बच्चियों के साथ हुआ है पूरे विस्व ने देखा है हमारा माथा सरम से नीचे है उस चीज की चर्चा हम पहला मेंड़ में करके देश की महिलाओं के साथ खड़े होना चाहते है जिस की महिलाओं को उनका जो अधिकार है कोई उपकार नहीं कर रहा है गरह मंतरी जी ने जो कहा कि हम चर्चा करना चाहते हैं अरे आप कोई महाइसान कर रहे हैं आप लोगतंत रहे हैं आपको चर्चा करनी चाहिए तो अगर 267 पर सरकार चर्चा के लिए तयार नहीं होती है तो क्या में पश्रमाल पर भी आती है यह सियासत का चरित रह भई यह सियासत का चरित रहे सियासत सदा सदा है रही होती रही अगर कोई आसा चरित रखता है तो ऐसी सरकार को उखाल के प्रेकने की चंता रखती है यहां की जन्सा को लेकर जल्दी से बता दीजेए यहां पर लोग और अपना काम करता है कहीं भी कोई खराब घटना होती है उसके ओपर लोग और अडर एक्टिव होके अपना काम करता है हमें ऐसी बात नहीं करते हैं समय होता तो मैं आपसे और प्रशन और सवाल करती सुएम पुरोई जी लेकिन क्योंकि मुझे समय इतनी ही आग्या देता है इतनी इजाज़त देता है सवाल बहुत सारे हुए सुकेश जी अंत में बस में दस सेकेंड मैं आपसे पूछना चाह पुरानी सरकारे देखी हैं अभी की सरकार देख रहे हैं सायद नयाय जो है वो कहीं खोकर रह जाता है वो रास्ते में रह जाता है अब इससे ज़्यादा क्या चाहिए कि करगिल में देश के लिए लड़ने वाला जवान अपनी वाइफ को मलेस्ट होने से नहीं बचा सकता क्या ऐसा सवाल जब सामने आए कि फ्रीडम फाइटर की बिद्वा जो है वो घर में जला दी जाए उसके घर को आके हवाले कर दिया जाए ये जवाब नाकाफी है